हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका विशेश मलिक टेक्निकल गुरू दोस्तो अगर आप अपनी टेक्निकल स्किल्स को विंडोस अवर 2012, CCNA राउटिंग, CCNA स्विचिंग और Linux ओपरेटिंग सिस्टम में अपग्रेड करना चाहते हैं जल्दी से जल्दी आप मेरा यूट्यूब चैनल सस्क्राइब कीजिए और पैल आइकन पर क्लिक कीजिए और अल नौटिफिकेशन पर चेक्मा कीजिए और सेव पर क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले उसकी नौटि दिसकस करने वाले हैं दोस्तों डिस्क कोटा को एक्स्प्लेइन करने के लिए मैं यहाँ पर एक पिच्छर की हल्प बेह रहा हूँ और एग छोटा सा एक्जामपल डिसकस करते हैं माली जी मेरे पास में कोई भी एक machine है जिसके अंदर मैंने कोई भी hard disk attach की हुई है माली जी ये हमारे machine के अंदर hard disk है और इस hard disk के अंदर मैंने तीन partition create किये हुए है root, boot और swap ये तीन partition create किये हुए Linux operating system को install करने के लिए और मैंने एक fourth partition create किया हुआ है SDF4 के नाम से जिसका total size है 100 GB और इस SDF4 partition को मैंने मलिक directory के साथ में mount किया हुआ है ठीक है अब एक और छोटा सा example discuss करते है मालनी जीए इस machine पर मैंने प्रीत और सनी के नाम से दो user create किये हुए है दोस्तों जब भी हम लोग किसी भी machine पर कोई भी user create करते हैं तो वो हमारी hard drive का या किसी भी drive का 100% space utilize कर सकते हैं यह हम लोग सभी जानते हैं लेकिन क्या होता है कि बहुत सारे users हमारे machine पर या हमारे network के अंदर ऐसे होते हैं कि अगर उन्हें हम लोग 100% utilization provide कर देते हैं अपने space का या अपनी drive का तो काफी सारे users ऐसे होते हैं जो हमारे space का unnecessary utilization करना start कर देते हैं कि जहां से भी उनको data मिलता है चाहे वो necessary है या unnecessary है तो वो हमारी drive पर save करना start कर देते हैं जिसकी वो जैसे हमारा space जो है वो जल्दी से जल्दी खतम हो जाता है या disk या drive full हो जाती है इसी problem को sort out करने के लिए हम लोग Linux operating system में use करते हैं disk quota दोस्तों disk quota के द्वारा हम लोग अपने users को drive का एक limited space ही provide कर सकते हैं कि माल एक देखे जरा मालीजे मैंने यहाँ पर 100 GB का एक space या partition create किया हुआ है मैं चाहता हूँ कि प्रीत user जो है वो इस 100 GB में से केवल 10 GB ही space utilize कर सके sunny user जो है वो 100 GB का केवल 5 GB ही space utilize कर सके तो अगर आप किसी भी user के लिए drive का space limit करना चाहते हैं तो इसके लिए हम लोग use करते हैं disk quota दोस्तों disk quota जो है Linux operating system के अंदर दो टाइप का होता है first है block quota, second होता है iNode quota अब दोनों में क्या difference है दोस्तों block quota जो है वो हम लोग अपनी drive के size के according define करते है on the basis of free space कि ये user जो है drive का केवल 10GB ही space utilize कर सके या 5GB ही space utilize कर सके अगर आप किसी भी user को size के according define करना चाहते है quota तो उसके लिए हम लोग use करते हैं block quota iNode quota जो होता है वो file और directory के basis पर हम लोग provide करते है कि ये user जो है प्रीत user जो है वो sda4 partition के अंदर केवल 10 directories या file ही create कर सके sunny user जो है वो sda4 partition के अंदर केवल 20 file और directory ही create कर सके तो अगर आप size के according प्रोवाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग use करते हैं block quota लेकिन अगर आप number of file and directory के according प्रोवाइड करना चाहते है तो उसके लिए दोस्तो हम लोग use करते हैं iNode quota अब iNode और block quota भी दो type का होता है first होता है soft quota, second होता है hard quota soft quota का meaning है minimum warning level hard quota का meaning है maximum warning level जैसे कि छोटा सा example देता हूँ माली चे मैंने pre-th user के लिए minimum warning level set किया 8GB और maximum warning level set किया 10GB दोस्तो इसका meaning है कि pre-th user हमारे STF4 partition का जब 8GB space utilize कर देगा तो machine आपको warning देना start कर देगी कि आपका जो space है वो खतम होने वाला है या finish होने वाला है लेकिन जैसे ही pre-th user 10GB space utilize कर देगा तो machine जो है आपको deny कर देगी कि आपका जो quota है वो खतम हो चुका है अब आप इस drive का 1KB भी ज़ादा यूज नहीं कर सकते हो that is minimum and maximum warning level इसी तरह आप soft quota और hard quota भी define कर सकते हो iNode में जैसे की एक छोटा सा और example देता हूँ मालीजे मैंने sunny user को stf4 partition के अंदर minimum warning level set किया 5 file and directory और maximum मैंने define किया 10 file and directory तो sunny user sdf4 partition के अंदर जब 5 file और directory create कर चुका होगा तो machine sunny user को warning देना start कर देगी कि number of file and directories जो है वो आपकी finish होने वाली है लेकिन जैसी हम लोग 10 file और directory create कर देंगे sdf4 partition में sunny user के द्वारा तो user machine जो है उसको final warning दे देगा कि अब आप इस sdf4 partition के अंदर एक भी file and directory create नहीं कर सकते हो तो simple सी wording में दोस्तो एक जल्दी से explain करता हूँ disk quota जो है वो हम लोग किसी भी user के लिए एक particular partition पर provide करते हैं drive का space limit करने के लिए अब disk quota को practically perform करने के लिए मैं आपको अपनी virtual machine पर लेके चलता हूँ जो कि मैंने यहाँ पर एक rhl7 server के नाम से create की हुई है अब देखिए rhl7 server नाम की virtual machine के अंदर मैंने already linux operating system install किया हुआ है अब सबसे पहले यहाँ पर अगर आपको मैं show कराऊं df space hyphen capital th के दुआरा यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने sdf4 partition create किया हुआ है और sdf4 partition को मैंने xfs file system के दुआरा format किया हुआ है total size है sdf4 partition का 100 GB और इस sdf4 partition को मैंने malik directory के साथ में mount किया हुआ है दोस्तो एक चीज हमेशा ध्यान लखना मैंने आपको काफी पहले बताय था लास्ट वीडियो में कि जिस तरह linux operating system के अंदर आप किसी भी partition को directly access नहीं कर सकते हो और अगर आप किसी भी partition को use करना चाते हो या access करना चाते हो या किसी भी partition के अंदर data save करना चाते हो तो उस partition को हमें एक directory के साथ में mount करना पड़ता है इसी तरह दोस्तो linux operating system के अंदर अगर आप disk quota provide करना चाते हैं तो आप अपने partition पर directly quota apply नहीं कर सकते हो अगर आपको partition पर quota apply करना है तो उस quota आप directly apply करोंगे mount point पर यानि कि उस directory पर आप quota provide करोंगे जिस directory को आपने partition के साथ में mount किया हुआ है क्योंकि कभी भी आप linux operating system के अंदर किसी भी partition पर directly quota apply नहीं कर सकते हो तो हमारे पास में हमारी condition ये है कि हमने अपनी machine के अंदर sda4 partition create किया हुआ है और malik directory के साथ मैंने उसे mount किया हुआ है permanently fstev file के दुआरा तो मैं जो quota provide करूंगा वो root partition के अंदर malik directory पर provide करूंगा और वो indirect way में sda4 partition पर apply हो जाएगा इतना करने के बाद सबसे पहले आप fstev file के अंदर चलेंगे जहाँ पर मैंने sda4 partition को malik directory के साथ में mount किया हुआ है permanently तो यहाँ पर आपको fstev file मिलेगी आप enter की press कीजेगा और देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं sda4 partition को मैंने malik directory के साथ में mount किया हुआ है दोस्तो अगर आप sda4 partition पर quota apply करना चाते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर यह जो defaults आया हुआ है insert mode में जाकर comma दीजेगा और यहाँ पर आपको usr quota define करना है या type करना है अपने keyboard से usr quota ठीक है उसके बाद save and exit कीजिएगा wq के द्वारा और दुबारा से mount space hyphen a ताकि mounting information जो है वो update हो सके चाहे तो दोस्तो आप एक another command आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं mount space hyphen o space remount space root dev sda4 को आप remount कर सकते हैं इक डारेक्टि के साथ ठीक है चाहे तो आप mount space hyphen a यूज कीजिएगा या फिर आप यह command भी यूज कर सकते हैं इसके बाद हम लोग क्या करेंगे sc linux को permanently delete करेंगे उसके लिए मैं यहाँ पर vim space root etc के अंदर sc linux directory के अंदर चलता हूँ sc linux then config टाइप करके आप enter की press कीजिएगा और यहाँ पर आप इस line में आईएगा यहाँ पर आपको enforcing मिलेगा इसे आप delete कीजिएगा और यहाँ पर आपको disabled type करना है enforcing को हटा के disabled skip colon wq दोस्तो sc linux को disable करने के बाद एक बार अपनी machine को आप restart करेंगे restart करना बहुत जरूरी है क्योंकि sc linux को जब भी हम लोग disable करते हैं या फिर enable करते हैं तो आपको linux operating system की machine को restart करना होता है just init type करके enter की press कीजिएगा और आपकी machine जो है वो restart हो जाएगी तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही next वीडियो के अंदर हम लोग disk quota को continue रखेंगे कि linux operating system के अंदर हम लोग disk quota कैसे configure करते हैं करते हैं